नमस्कार। राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज की कक्षा में हम लोग बात करेंगे आंकड़ों के प्रयोग पर। आपने अभी तक जान लिया है, अध्ययन कर लिया है कि आंकड़ा क्या है, डाटा क्या है एवं सारणी किसे कहते हैं। साथ ही साथ हमने जाना है कि बिखरे हुए आंकड़े, बेतरतीब आंकड़ों को यदि सजा कर रखा जाए अच्छे से तो उसका क्या मीनिंग है और उसके क्या फ़ायदे हैं। आंकड़ों को सजाने के कुछ तरीके जैसे सारणी में बनाना या चित्रालेख के द्वारा दिखाना, पिक्टोग्राफ के द्वारा दिखाना हम लोगों ने सीखा था। हम लोग पिक्टोग्राफ बनाना एवं बने हुए पिक्टोग्राफ से बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, सूचनाएं एकत्र करना, ये हम लोगों ने जान लिया है। बच्चों, आपने देखा था कि जब चित्रालेख के द्वारा हम दिखाते हैं तो किसी भी आंकड़ा को प्रदर्शित करने के लिए कुछ सरल सरल चित्र बनाने पड़ते हैं और उसी से हम लोग आंकड़ों को प्रदर्शित करते हैं। यहाँ पर आज की कक्षा में हम लोग आंकड़ों के प्रदर्शन के कुछ और तरीकों को जानेंगे। आज मुख्य रूप से जिस तरीके को हम लोग जानेंगे या समझेंगे उसमें दंड का निर्माण करते हैं। आंकड़ों के लिए, किसी भी आंकड़ा को दिखाने के लिए एक समान चौड़ाई के एक समान चौड़ाई के दंड का निर्माण करते हैं और ऐसे ही दंड के द्वारा इसकी लंबाई के अनुसार आंकड़ों की संख्या को रखते हैं, या इसको उल्टा कहिए, आंकड़ों की संख्या के अनुसार इसकी लंबाई को रखते हैं। समान चौड़ाई वाले दंड एक निश्चित दूरी पर बना बनाकर यदि आंकड़ों को दिखाया जाए तो ये जो प्रदर्शन का तरीका है इसे हम लोग दंड आरेख या कहीं-कहीं दंड आलेख भी इसे कहा जाता है के नाम से जानते हैं। अंग्रेजी में इसे आप कह सकते हैं बार डायग्राम या बार ग्राफ। इस बार आंकड़ों को दिखाने के लिए हम लोग बार का प्रयोग करेंगे, दंड का प्रयोग करेंगे। तो आइए हम समझते हैं कि किस प्रकार से दंडों का प्रयोग आंकड़ों को दिखाने के लिए किया जाता है। मुख्य रूप से दो प्रकार के दंड का प्रयोग करेंगे, एक तो एकदम उधर खड़े या कहीं-कहीं आप क्षैतिज दंडों का प्रयोग भी देखेंगे इस प्रकार से।
अब किस आंकड़ा के लिए कितना बड़ा दंड बनाएंगे, उदग्र और क्षैतिज कैसे कैसे बनता है, आइए इसे हम एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं। अभी हम क्या करेंगे, एक आंकड़ा लेते हैं और उसको विभिन्न प्रकार के आरेख या आलेख में, खास करके दंड आरेख या दंड आलेख में दिखाने का प्रयास करते हैं मिलजुल कर। आशा है आप नोटबुक और पेन के साथ बैठे होंगे। प्यारे बच्चों, आपको बोर्ड पर एक आंकड़ा दिख रहा है, इसे हमने सारणीबद्ध किया है। इसमें ये बताया गया है कि डाक बंगला चौराहे पर Patna के किस टाइम में, एक टाइम फ्रेम में कितनी गाड़ियां पार हो रही हैं ट्रैफिक में। इसमें कहा जा रहा है कि 8 बजे से लेकर 10 बजे तक कुल 600 गाड़ियां पास हुई। उसी प्रकार 10 से 12 बजे तक में 400 गाड़ियां पास हुई, 12 से 14 बजे तक में 300 गाड़ियां पास हुई, 14 से 16 बजे तक में 200 गाड़ियां पास हुई एवं 16 से 18 बजे तक में 700 गाड़ियां पास हुई। ये एक आंकड़ा है जिसे हम लोगों ने एकत्र किया है। अब इसी आंकड़े को आइए हम दंड के द्वारा दिखाते हैं, उसमें आरेख इसका बनाते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है कि दो प्रकार से दिखा सकते हैं, या तो क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर। तो आइए हम सबसे पहले बात करते हैं ऊर्ध्वाधर की। इसके लिए हम लोग इस प्रकार से एक क्षैतिज और एक उदग्र या ऊर्ध्वाधर लाइन बना लेते हैं। एक तरफ ये जो दो सरल रेखाएं हैं, इसमें एक तरफ वाहनों की संख्या और एक तरफ समय को दिखाते हैं। जिसको जहां दिखाइएगा उसको इंडिकेट कर देंगे। मान के चलिए इधर समय को दिखा रहे हैं और इधर हम वाहनों की संख्या को दिखाएंगे। वाहनों की संख्या, ये देखिए समय हमारा क्या है, 8 से 10, 10 से 12, 12 से 14 और इसी प्रकार। तो इसी टाइम फ्रेम को हम एक समान चौड़ाई में दिखाएंगे। ये ध्यान रखिए कि चौड़ाई आपका एक समान हो। जितना चौड़ा हम यहाँ दंड ले रहे हैं, कुछ दूरी पर, एक समान दूरी पर फिर से हम उतना ही चौड़ा एक दंड लेंगे, पुनः से उतना ही चौड़ा लेंगे। और कितने दंड आपको बनाने पड़ेंगे, 1 2 3 4 और 5। 1 2 3 4 और 5। और ये जो हम लोग बना रहे हैं, यहाँ समय लिखेंगे कि यहाँ किस समय को दिखा रहे हैं। सबसे पहले 8 से 10, तो यहाँ हम लिख दिया 8 से 10। यहाँ हम लोग दिखा रहे हैं 10 से 12, यहाँ दिखा रहे हैं हम लोग 12 से 14, यहाँ 14 से 16, और यहाँ 16 से 18। आप साथ साथ में अपनी नोटबुक पर भी बना सकते हैं, साथ ही साथ प्रयास कीजिए तो आसानी से सीख पाएंगे। यहाँ देखिए गाड़ियों की संख्या है 600, 400, 300, 200 और 700। अगर हम इधर वाले ऊर्ध्वाधर लाइन पर वाहनों की संख्या दिखाएं तो एक इकाई को हम कितना रखें ताकि इन सभी वाहनों को दिखाया जा सके। एक वाहन दो वाहन करेंगे तब तो 700 वाहन तक के लिए 700 इकाई चाहिए, बहुत मुश्किल है। फिर हम क्या करेंगे, आइए हम मान लेते हैं कि हमारी जो एक इकाई है ये 100 वाहनों को दिखाती है, तो ठीक इतना ही बड़ा जो अगला इकाई होगा 200 वाहन, पुनः अगली 300, 400, 500, 600, 700। इस प्रकार से आपको अंकित कर लेना है। अब देखिए दोनों हमारा तैयार हो गया। अब देखना है 8 से 10 के बीच में 600, तो आठ सौ, 8 से 10 के बीच का जो दंड है इसे हम कितना बड़ा बनाएंगे, 600 तक बनाएंगे। देखिए 600 कहाँ है हमारा, ये है, तो 600 तक का बनाएंगे। एक समान चौड़ाई का दंड स्केल की सहायता से आप खड़ी करेंगे। इस प्रकार देखिए एक दंड हमारा बनके तैयार हो गया। अब पुनः दूसरा दंड बनाएंगे जिसमें कह रहा है 10 से 12 के बीच में 400, तो 10 से 12 का जो दंड है वो कहाँ तक खड़ा होगा, 400 जहाँ तक आता है। आप चाहें तो इस प्रकार से ग्राफ की कॉपी का उपयोग करेंगे तब काफ़ी आसानी होगा, क्योंकि उसमें लाइनिंग बना रहता है। स्केल, पेंसिल, ग्राफ कॉपी, इनका इस्तेमाल आप करें। इस प्रकार से ये 700 का है। चलिए तो 10 से 12 वाले को हमको बनाना है 400 तक का। 400 तक इसका दंड स्केल की सहायता से आप खड़ा करेंगे इस प्रकार से। अब जिस प्रकार से दो दंड बने हैं, चलिए आगे बनाते हैं हम 12 से 14 में 300, तो 12 से 14 का जो दंड है वो कितना बड़ा होगा, 300 तक का होगा। ये देखिए बना दिया। इसी प्रकार और आगे बनाइए, 14 से 1600 तक में 200, 14 से 1600 तक में 200। एक समान चौड़ाई का दंड हो और एक समान दूरी पर बना हो। 16 से 18 के बीच में 700, तो 16 से 18 वाला जो हमारा बार खड़ा होगा, दंड खड़ा होगा, वह 700 की ऊंचाई तक होगा। ये देखिए हमारा दंड आलेख या दंडारेख बनकर तैयार हो गया। यह जो है आपका दंड आलेख, ये ऊर्ध्वाधर है, खड़ा खड़ा है, ऊर्ध्वाधर।
आप चाहें तो इसी को इस प्रकार बना सकते हैं, तब वो क्षैतिज हो जाएगा। उसमें आप क्या करेंगे, क्षैतिज वाला जब बनाना होगा तो इसी प्रकार से दो लाइन लेंगे हम लोग, ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज। एक पर हम लोग टाइम स्पैन उल्टा कर देंगे, इधर टाइम दिखा देंगे समय, और इधर हम लोग दिखा देंगे वाहनों की संख्या, वाहनों की संख्या। टाइम स्पैन इसी प्रकार दिखा दीजिएगा। इसमें सबसे पहला आठ से दस है, तो ये हो गया हमारा आठ से दस, आठ से दस। उसके बाद फिर इसी चौड़ाई का एक समान दूरी पर हम लोग ले लेंगे दस से बारह, पुनः ले लेते हैं बारह से चौदह, चौदह से सोलह और सोलह से अठारह। और इधर वाहनों की संख्या जिस प्रकार इधर लिखे थे इधर कर देंगे हम लोग एक सौ तक के लिए, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ और सात सौ, जहाँ तक की ज़रूरत हो। आप चाहें तो इस प्रकार से, अगर आप सादी कॉपी पर बना रहे हैं तो लाइनिंग दिखा लीजिए, और ग्राफ की कॉपी पर बना रहे हैं तब तो कोई समस्या ही नहीं। दो सौ के लिए है, तीन सौ के लिए है, चार सौ के लिए, पाँच सौ के लिए, छः सौ के लिए, और ये हो गया हमारा सात सौ के लिए। अब बना लें आप आठ से दस में हमें जैसे दिखाना है कहाँ तक, छः सौ तक। तो आठ से दस वाला जो हमारा बनेगा इसे हम लोग दिखा देंगे छः सौ तक। इस प्रकार से अट्टालिका खड़ा कर देंगे। दस से बारह का है आपका कितना, चार सौ, तो इसे हम लोग चार सौ तक बनाएंगे, दस से बारह तक में। ये देखिए दूसरा दंड भी खड़ा हो गया हमारा। इसी प्रकार बारह से चौदह के लिए है तीन सौ, तो ये तीसरा दंड खड़ा हो गया। चौदह से सोलह के लिए है आपका दो सौ, और सोलह से अठारह तक के लिए है आपका सात सौ। ये देखिए इस प्रकार से हमने अभी मिलकर दो प्रकार का दंडारेख बनाया, एक ऊर्ध्वाधर और एक इसे आप कह सकते हैं क्षैतिज। किसी भी प्रकार से दिखाया जा सकता है और आपको यदा कदा कभी अखबार में कभी किताब में ऐसे दंडारेख मिलेंगे तो आप उन्हें बहुत ध्यान से अवलोकन करें और उसमें जो सूचनाएं हैं उन सूचनाओं को ज़रूर बाहर निकालें कि क्या-क्या सूचना दे रहा है। जैसे इस प्रकार का एक दंडारेख है, इसको देखकर हम क्या समझ सकते हैं, बस देख के ही पता चल रहा है कि सबसे अधिक गाड़ियां जो ट्रैफिक में पास कर रही हैं वो हैं सोलह से अठारह के समय अंतराल में।
अर्थात चार बजे से लेकर छः बजे तक में सबसे अधिक सात सौ गाड़ियां पास होती हैं। ट्रैफिक पर लोड कम कब सबसे कम रहता है, कब सबसे कम गाड़ियां चलती हैं, यदि ये जानना है तो ये भी आप आसानी से जान सकते हैं। आप देख पा रहे हैं चौदह से सोलह बजे तक, मतलब कि दो से चार बजे तक मात्र दो सौ गाड़ियों का पास हुआ है, आवागमन हुआ है। तो विभिन्न प्रकार के सूचनाएं ऐसे दंडारेख या दंडालेख देते हैं। तो आशा है आप समझ गए होंगे कि दंडारेख या आलेख क्या है। इसमें एक समान चौड़ाई के दंड कुछ खास दूरी पर बने रहते हैं, जिसकी ऊंचाई आंकड़ों को प्रदर्शित करते हैं। इसमें दो अक्ष हैं, एक क्षैतिज और एक ऊर्ध्वाधर। एक तरफ यदि हम समय को दिखाए हैं तो एक तरफ वाहनों की संख्या। ठीक इसी प्रकार से अगर इधर समय दिखाए हैं तो इधर वाहनों की संख्या। दंड यदि आपका खड़ा खड़ा है तो उसे ऊर्ध्वाधर कह देंगे, और दंड यदि इस प्रकार से पड़ा हुआ है तो इसे हम लोग क्षैतिज दंड आरेख या दंडालेख कहते हैं। प्यारे बच्चों, अब हम लोग देखेंगे थोड़ा सा पैमाने का चुनाव। हम लोग जो पैमाना बनाते हैं उसका चुनाव किस प्रकार किया जाना चाहिए। जैसे अभी आपने देखा कि वाहनों की संख्या हमारी सात सौ थी, उसके लिए हमने क्या किया, एक इकाई को एक सौ मान लिए थे, और इस प्रकार से हमारा ग्राफ आसानी से न बहुत छोटा हुआ न बहुत बड़ा हुआ, पढ़ने लायक हो गया, हमारे कागज़ पर आ जाने के लायक हुआ। तो पैमाने के चुनाव में इस बात का ध्यान रखें, प्रयास करें कि अधिक से अधिक जो हमारी लंबाई है वो वह हमारे कागज़ के अंदर ही रहे, जो आपके पास कॉपी है या जहां भी आप प्रदर्शित कर रहे हैं। जैसे मान के चलिए हमको भारत की जनसंख्या को दिखाना है, उन्नीस सौ इक्यावन का, इकसठ का, सबका। अब भारत की जनसंख्या तो करोड़ों में है, तो यदि हम एक इकाई बराबर एक हज़ार आदमी भी माने तो एक सौ चालीस करोड़ दिखाने के लिए बताइए कि आपको कितनी इकाइयाँ लेनी पड़ेगी। बहुत मुश्किल है। तो उस स्थिति में हम क्या करेंगे, पैमाने के चुनाव के लिए हम थोड़ा और बड़ा पैमाना लेंगे, छोटे पैमाने से काम नहीं चलेगा। एक इकाई के लिए हमें दस करोड़ मान लेना होगा या पंद्रह करोड़ मान लेना होगा, ऐसा लेके चलेंगे। साथ ही साथ आप प्रयास कीजिए कि जो भी आंकड़े दिए गए हैं वो यदि जो पैमाना लिए हैं उससे सब आंकड़े पूर्ण विभाजित हो जाते हैं तब बहुत अच्छी बात है, नहीं होते हैं तो प्रयास कीजिए कि मैक्सिमम आंकड़ा पूर्ण विभाजित हो जाए, ऐसा ही पैमाना लें तो आपके लिए काफ़ी बेहतर रहेगा। जैसे उदाहरण से समझिए कि हमें दिखाना है, चलिए हम जनसंख्या ही दिखाते हैं भारत की जनसंख्या।
मान लेते हैं हमारे पास एक आंकड़ा है, माना हुआ आंकड़ा है ये कि उन्नीस सौ इक्यावन में, सॉरी उन्नीस सौ इक्यावन में जो आंकड़ा था वो 50 करोड़ था। 1961 में यह आंकड़ा बढ़कर हो गया 60 करोड़। 1971 में यह आंकड़ा बढ़कर हो गया 75 करोड़। उन्नीस सौ इक्यासी में यह आंकड़ा बढ़कर हो गया 90 करोड़। उन्नीस सौ इक्यानवे में हो गया ये 120 करोड़। मान के चलिए, ये एक बस हमने आंकड़ा ऐसे ही मान लिया है। अब इसे हमें दिखाना है ग्राफ में और इसके लिए पैमाने का चुनाव करना है। तो कितना पैमाना लें, देखिए सब तो करोड़ में है तो आपको करोड़ में मानना पड़ेगा। यदि एक पैमाना वाला एक पैमाना के बराबर एक करोड़ भी मान लें तो 50 करोड़ के लिए हमें 50 इकाई दिखाना पड़ेगा, 120 करोड़ के लिए 120 इकाई। बताइए, संभव नहीं है, प्रैक्टिकली नहीं है। तो हम क्या करेंगे, और बड़ा पैमाना लेंगे। कितना बड़ा लेके हमारा काम हो जाएगा। आप प्रयास कीजिए कि ऐसी आंकड़ा लें जो इस सबको विभाजित कर दे या अधिकतम को विभाजित कर दे। जैसे यदि हम 20 करोड़ ले लें तो देखिए 20 करोड़ इसे तो विभाजित कर देगा, इसे नहीं करेगा, इसे नहीं करेगा, इसे नहीं करेगा। तो सोच के कुछ और लीजिए। जैसे यदि हम 15 करोड़ लें कि एक इकाई बराबर 15 करोड़, तो आप बताइए 50 करोड़ के लिए आपको कितने इकाई लेना पड़ेगा। यदि आप 15 से डिवाइड करें, भाग करें, तो हो जाएगा आपका पंद्रह तिया पैंतालीस, तीन दशमलव तीन तीन इकाई। इसके लिए 4 इकाई, इसके लिए 5 इकाई, इसके लिए 6 इकाई और इसके लिए 8 इकाई। देखिए अधिकतम आंकड़ा आपका विभाजित हो गया। ये कोई फिक्स नहीं है, कहीं लिखा हुआ नहीं है कि इतना ही लेना है। आपको अपनी सुविधा के अनुसार, साथ ही साथ जिससे जब हमारा बने आलेख तो वो एकदम सुस्पष्ट दिखे, साथ ही साथ आसानी से खींचा जा सके, ऐसे पैमाने का आप चुनाव करेंगे। हर बार अलग-अलग प्रश्न के लिए अलग-अलग आंकड़ों के हिसाब से अलग-अलग पैमाने का उपयोग हम लोग करते हैं। तो पैमाने का चुनाव आप कैसे करेंगे, आंकड़ों को देखकर करेंगे, जिससे आपको भी सुविधा हो और जो आलेख का अवलोकन करेंगे उनको भी सुविधा हो। इन दोनों बातों का आप ख्याल रखें पैमाने के चुनाव के लिए।
आइए अब हम लोग मिलकर क्या करते हैं कि दंड आरेख या आलेख एक तो बना बनाया हुआ है उसका अवलोकन करेंगे और एक हम लोग बनाएंगे। बच्चों, आपके सामने अभी स्क्रीन पर एक आंकड़ा दिख रहा है। ये कौन सा आलेख बना हुआ है? बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, ये दंड आलेख बना हुआ है। कैसा है, ऊर्ध्वाधर या क्षैतिज? बिल्कुल आप पहचान रहे हैं, ऊर्ध्वाधर है। अब इससे और भी कई प्रकार के प्रश्न इसको दिखाकर पूछे जा सकते हैं, वो आपको बताना है। जैसे कि इसमें किस चीज़ का आंकड़ा दिया गया है, तो हम देख पा रहे हैं कि शायद ये अलग-अलग दिनों में सोमवार, मंगलवार, बुधवार का आंकड़ा है जिसमें विद्यार्थियों की संख्या को दिखाया गया है। यदि इस आंकड़े को दिखाकर पूछा जाए कि इसमें किस पैमाने का प्रयोग हुआ है, तो आपको देख के पता चलेगा, या आप देख भी रहे होंगे कि पैमाना क्या लिया गया है इसमें। तो एक इकाई जो है आपका, प्रत्येक इकाई देखिए 20 से 40, 60, 20, 80, हर बार कितना बढ़ रहा है, 20 20। अर्थात यदि पूछा जाए कि पैमाना क्या लिया गया तो आप कह सकते हैं कि एक इकाई के बराबर कितने लिए गए हैं, 20 विद्यार्थी लिए गए। अब इसमें जो सूचनाएं छिपी हुई हैं वो पूछी जा सकती है कि कौन से दिन में या कौन सा दिन सबसे कम विद्यार्थी उपस्थित है या सबसे कम विद्यार्थियों की संख्या है। तो आप इसकी दंड की ऊंचाई को देखकर ही पता लगा सकते हैं कि सबसे कम ऊंचा दंड कब बना हुआ है, बृहस्पतिवार को। या इसी से संबंधित और प्रश्न हो सकता है कि सबसे अधिक विद्यार्थियों की संख्या कौन से दिन थी। तो सोमवार से शुक्रवार में हम देखेंगे कि किस दिन सबसे बड़ा वाला अट्टालिका दंड हमारा बना हुआ है, बार बना हुआ है। तो आप क्या देख पा रहे हैं बच्चों, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप कि ये जो दंड है ये सबसे ऊंचा है, अर्थात ये सबसे अधिक विद्यार्थियों को दिखा रहा है। और ये कौन से दिन की बात है, शुक्रवार की बात है। बिल्कुल ठीक कहा। तो ऐसे कई प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे आलेख दे करके। आपको ध्यानपूर्वक अवलोकन करके ये पहचानना है कि पैमाना क्या लिया गया है, साथ ही साथ इससे संबंधित सूचनाओं को बाहर निकालना है। जैसे यदि पूछ दिया जाए कि कौन सा ऐसा दो दिन है जिसमें विद्यार्थियों की संख्या एक समान है, बराबर है, तो जरा देखिए क्या ऐसा कोई दो दिन है जिसमें बराबर ऊंचाई के दंड बने हुए हैं।
बिल्कुल, ये दोनों दंड देखिए बराबर ऊंचाई के हैं। और ये कौन-कौन से दिन की घटना है? सोमवार और बुधवार का। या सीधे सीधे संख्या पूछी जा सकती है कि मंगलवार को कुल कितने विद्यार्थी थे, तो हम मंगलवार का दंड देखेंगे, इसकी ऊंचाई के अनुसार से यहाँ जाएंगे कि कितना अंकित है। आप देख पा रहे हैं कि साठ है, तो हमारा उत्तर हो गया कि मंगलवार को साठ विद्यार्थी आए थे। यदि हमसे ऐसा पूछा जाए कि पचास से अधिक विद्यार्थी अधिक विद्यार्थी कौन-कौन से दिन आए हैं, कौन-कौन से दिन आए हैं, बताइए। आशा है आप उत्तर ढूंढ भी लिए होंगे। पचास से अधिक तो पचास, चालीस और साठ के बीच में आएगा। अब इससे बड़ी जो भी अट्टालिका होगी, एक यहाँ मिल गया, बार होगा, दंड होगा, इससे बड़ा जहाँ भी मिल जाए, ये सब पचास से अधिक को दिखा रहा है। और ऐसा कौन-कौन सा दिन है आप देख पा रहे हैं, मंगलवार एवं शुक्रवार। तो यहाँ उत्तर हो जाएगा दो दिन, कौन-कौन सा, मंगलवार एवं शुक्रवार। इस प्रकार से आप प्रश्नों के उत्तर काफ़ी आसानी से दे पाएंगे। ऐसे बहुत सारे प्रश्न आपको आपके अभ्यास की पुस्तिका में मिलेंगे, आप उनसे बनाइए। ये हम लोग देख रहे थे दिए गए दंड आलेख या आरेख से सूचनाओं को बाहर करना या उसका अवलोकन करना। अब जरा हम समझते हैं कि यदि कोई एक सारणी दिया हुआ है तो उसे हम लोग दंड आलेख में कैसे बनाते हैं, दंड आलेख का निर्माण करना। प्यारे बच्चों, आंकड़ा दिया गया है, अब हम लोग मिलकर के एक दंड आलेख का निर्माण करते हैं। तो ध्यान दीजिए कैसे बनाएंगे आप, बहुत आसान है। आप अपने कॉपी पर या अपने ग्राफ के पेपर पर बनाएंगे तो और ज़्यादा सुंदर बनेगा एवं मेहनत कम लगेगी। आप क्या करेंगे, दो रेखाएं, एक ऊर्ध्वाधर एवं एक क्षैतिज रेखा खींचेंगे, दो अक्ष बनाएंगे। अब इन दोनों अक्षों के लिए देखिए दो प्रकार का आंकड़ा है, एक में समय दिया गया है, वर्ष दिया गया है, और एक में उत्पादन दिया गया है। तो आप क्या करेंगे कि एक पर, चलिए क्षैतिज वाला पर हम लोग वर्ष को दिखा लेते हैं और एक तरफ जो है ऊर्ध्वाधर, इस पर हम लोग उत्पादन को दिखाएंगे। इस प्रकार आप इंडिकेट भी कर देंगे। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। दो रेखाएं बना ली हमने मिलती हुई, दो अक्ष बना लिए, एक क्षैतिज और एक उदग्र या ऊर्ध्वाधर। एक तरफ हम लोग समय को दिखा दिए और एक तरफ उत्पादन को दिखा रहे हैं। समय हमारा दिया गया है तो उसके लिए आप टाइम स्पेन, समय अंतराल बना लीजिए। कैसे बनाएंगे, एक समान चौड़ाई का दंड बनाना है हमें और एक निश्चित दूरी पर भी बनाना है।
आप अपने हिसाब से सुविधा के अनुसार इसकी चौड़ाई एवं बीच की दूरी रख सकते हैं, ताकि बहुत बड़ा में भी नहीं बने और बहुत छोटा में भी ना बन जाए कि देखने में असुविधा हो। कितने हमें दंड बनाने पड़ेंगे इसमें? एक, दो, तीन, चार और पाँच। एक, दो, तीन, चार और पाँच हमने बना दिया। आप चाहें तो समय का नाम लिख सकते हैं। यह है हमारा 2019 के लिए, यह है हमारा 2020 के लिए, यह है आपका 2021 के लिए, ये है 22 के लिए और ये है बच्चों 2023 के लिए। इस प्रकार आपने इतनी तैयारी कर ली। अब मुख्य रूप से तैयारी करना है कि हमें दिखाना है उत्पादन का आंकड़ा, तो इसके लिए आपको पैमाने का चुनाव करना पड़ेगा। यहाँ पर आप बहुत ध्यानपूर्वक चुनाव करें, नहीं तो सब गड़बड़ हो जाएगा। टन में दिया गया है तो एक इकाई के बराबर कितना लें? यदि एक इकाई के बराबर हम एक टन मान लें तो यहाँ देखिए हमें साठ टन दिखाना है, तो हमें साठ इकाई लेना पड़ेगा। देखिए तो क्या आ जाएगा इस पे? परेशानी है या सरल काम है? आप खुद से फैसला कीजिए। तो आपको कार्य ऐसा करना है कि थोड़ा सरल हो, तो एक से तो बात बनेगी नहीं। तो कितना टन हम माने एक इकाई को? हम कहे थे आप प्रयास कीजिएगा एक ऐसा आंकड़ा ढूंढने का जो सबको विभाजित कर दे या अधिकतम को विभाजित कर दे, तो ज़्यादा आसान होगा दिखाना। और बड़ा से बड़ा आंकड़ा भी ढूंढ लीजिएगा। जैसे हम यदि मान लें कि एक इकाई बराबर दस टन, बिल्कुल माना जा सकता है, आप दिखा सकते हैं दस से, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप देखेंगे कि दस से एक ही विभाजित हो रहा है तो थोड़े परेशानी हो सकती है। तो आप अपने ही दिमाग में ऐसा सोचिए, ऐसा आंकड़ा खुद से निकालिए जो अधिकतम को विभाजित कर दे एवं आसान भी हो, बहुत ज़्यादा भी इकाई ना दिखाना पड़े और बहुत थोड़ा में भी ना दिख जाए। जैसे देखिए हम यदि यहाँ ले लें एक इकाई के बराबर बारह टन, तो हमारा पहला उत्पादन देखिए कितना है, साठ। तो साठ के लिए हमें कितना इकाई दिखाना पड़ेगा बताइए? बारह से भाग देंगे, पाँच इकाई दिखाना पड़ेगा। आसानी से दिखाया जा सकता है। उसी प्रकार चौरासी टन को यदि हम दिखाएंगे और एक इकाई को बारह टन मान रहे हैं तो हमें कितना इकाई दिखाना पड़ेगा? सात इकाई। बिल्कुल आसान है दिखाना। ठीक इसी प्रकार अड़तालीस के लिए बच्चों ढूंढिए कितना दिखाना पड़ेगा हमें, चार इकाई एवं एक है आपका बहत्तर, दिखाइए, सॉरी बहत्तर भागा बारह, छह इकाई दिखाना होगा।
और एक आंकड़ा है हमारे पास लास्ट छियानवे। छियानवे टन को यदि दिखाएं हम बारह बारह टन का इकाई ले तो हमें कितना दिखाई देना पड़ेगा, देखिए आठ इकाई। तो सब विभाजित भी हो जा रहा है और इन इकाइयों को हम आसानी से दिखा भी सकते हैं। तो आइए हम दिखाते हैं। इस बार हमने माना है एक इकाई बराबर कितना, बारह टन। तो लेकर चलिए एक समान दूरी पर आप अंकित कर लें। यदि स्केलिंग से कर रहे हैं, सादे पेज पर कर रहे हैं तो, और नहीं तो ग्राफ पेपर में तो अंकित किया हुआ रहता है बच्चों, तो वहाँ काफ़ी सरल होगा आपके लिए। हमने लिया है बारह टन एक इकाई बराबर, तो अगली इकाई में ये हो जाएगा चौबीस, छत्तीस, अड़तालीस, साठ, बहत्तर, चौरासी, छियानवे और एक सौ आठ। ये टन में हो गया उत्पादन। आप चाहें तो यहाँ कोष्ठ में लिख सकते हैं कि उत्पादन किस चीज़ में हम लोग दिखा रहे हैं, टन में। अब आपके लिए कार्य सरल हो गया, सब काम खत्म। अब सिर्फ आपको इस पर दंड खड़ा कर देना है। कितना खड़ा करना है, तो दो हज़ार उन्नीस में आप देख रहे हैं साठ और साठ के लिए पाँच इकाई, तो पाँच इकाई के बराबर हम लोग खड़ा कर लेंगे। इस प्रकार से एक दंड आप बना लें। दो हज़ार बीस के लिए देखिए चौरासी है और उसके लिए आपको सात इकाई बनाना है, तो आप चौरासी तक का आंकड़ा बना लीजिए। स्केल की सहायता से कीजिएगा, काफ़ी सुंदर बनेगा और सुस्पष्ट भी बनेगा। इसी प्रकार दो हज़ार इक्कीस के लिए खड़ा कीजिए, अड़तालीस है बच्चों दो हज़ार इक्कीस के लिए। दो हज़ार बाईस के लिए बहत्तर, दो हज़ार बाईस, और दो हज़ार तेईस के लिए है हमारा छियानवे। इस प्रकार देखिए हमारे बार खड़े हो गए। आप चाहें तो इसे छायांकित भी कर सकते हैं, रंग कर सकते हैं, आपको जैसे सुंदर बना सकते हैं आप बनाइए। हमारा दंड आलेख या दंड आरेख बनकर तैयार है। तो ऐसे जहां भी आंकड़ा देखें, आपको अभ्यास के प्रश्न दिए गए हैं, अधिक से अधिक दंड आरेख का निर्माण करें एवं दिए गए दंड आरेख को अवलोकन करके विभिन्न प्रकार की सूचनाएं एकत्र कीजिए। आशा है आप अभ्यास के प्रश्नों को खूब मन लगाकर करेंगे और हम लोग जब अगली कक्षा में मिलेंगे तब तक आप सभी प्रश्नों को बना चुके होंगे। तो आशा है बच्चों आपने कुछ कुछ जानकारी प्राप्त की होगी। आप खूब खुश रहें और खूब अभ्यास करते रहें। मिलते हैं हम अगली कक्षा में और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।